हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अभिषेक वर्मा और स्वागत है आपका हमारे चैनल study class पे। तो स्टूडेंट, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया है कि ये वीडियो होने वाली है द्वितीय वर्ष के विषय proficiency in english, जो कि है प्रश्न पत्र क्रमांक 15। जी हाँ, प्रश्न पत्र क्रमांक 15 proficiency in english द्वितीय वर्ष के इस विषय के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, इसके सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यानी कि गेस पेपर और मॉडल प्रश्न पत्र, इसकी बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो सारा देखना। तो पांचों यूनिट के पांचों इकाइयों के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, प्रश्न जो पहले d.el.ed की परीक्षा में पूछे गए थे और आने वाली d.el.ed की परीक्षा के लिए सबसे महत्वपूर्ण है, उन प्रश्नों को मैंने यहाँ पर दिया है। तो चलिए देख लेते हैं कि करके शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर रखिए। साथ ही साथ सभी विषयों के वीडियो लेक्चर देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को जरूर चेक करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिलेगी, वो टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन करें। तो चलिए देखते हैं स्टूडेंट, शुरुआत की यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन जो आ सकता है आपको, पहला जो यूनिट होगा उस यूनिट में से आपको क्या सवाल पूछ सकते हैं। पहली यूनिट का जो नाम ही है स्टेटस ऑफ, जी हाँ, पहली यूनिट का जो है उसका नाम ही है status of English in India. जी हाँ, पहली यूनिट का नाम है स्टेटस ऑफ इंग्लिश, है ना। स्टेटस ऑफ इंग्लिश यानी इंग्लिश का क्या दर्जा है भारत में, भारत में इंग्लिश को किस नज़र से देखा जाता है, क्या दर्जा दिया गया है। ये पहला यूनिट यहाँ पर सवाल आएगा यहाँ से, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से क्या आ सकते हैं। पहला तो सवाल आपको सबसे इंपॉर्टेंट ये पूछ सकता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कि इंग्लिश, अंग्रेजी जो है, English is our major window, English is our major window. जी हाँ, अंग्रेजी जो है हमारे लिए मेजर विंडो है हमारे लिए, English is the major window on the modern world, ठीक है, ऑन द मॉडर्न वर्ल्ड। ये सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप इस सवालों को समझना चाहते हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट पे वीडियो देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। वहां भी ये सवाल मैंने समझाया है पूरा डिटेल में। तो English is our major window on the modern world, इसको एक्सप्लेन कीजिए। या ये कथन किसका है, तो जवाहरलाल नेहरू का है। जी हाँ, जवाहरलाल नेहरू ने ये स्टेटमेंट दिया था। उनके हिसाब से अंग्रेजी जो है हम पूरी मॉडर्न दुनिया से, आधुनिक दुनिया से जुड़ने के लिए अंग्रेजी काम आएगी। आप अमेरिका जाएंगे तो हिंदी और संस्कृत मराठी नहीं बोल पाएंगे, आपको अंग्रेजी में बात करना होगा तभी वो समझेंगे। तो बाहरी दुनिया से जुड़ने के लिए, आधुनिक दुनिया से जुड़ने के लिए हमें क्या चाहिए, इंग्लिश चाहिए, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ जो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है यहाँ पर। तो देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है उसका रोल क्या है। Discuss what is the role of English language, है ना। इंग्लिश लैंग्वेज का रोल क्या है इंटरनेशनल लैंग्वेज में या फिर लैंग्वेज में, है ना। Discuss role of English language, English language, role of English language, भाई अंग्रेजी भाषा का रोल क्या है, discuss role of English language. आपको ध्यान रखना है कि ये सवाल जो आपको पूछा जा सकता है, और discuss the role of English language. ये दूसरा सवाल जो इस यूनिट से बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा सवाल जो यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट मुझे लगता है कि हो सकता है वो क्या है कि what are difficulties in learning English, what are difficulties, what are difficulties यानी क्या क्या कठिनाई होती है, ठीक है। What are difficulties in learning English, english सीखने में क्या-क्या कठिनाई आती है, ठीक है। ये, ये इंग्लिश टीचिंग के लिए भी हो सकता है कि इंग्लिश टीचिंग में कौन-कौन सी कठिनाई आती है, ये सवाल जो यहाँ से बहुत ज़्यादा पूछ सकता है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हो गई भाई बात हमारे अंग्रेजी भाषा की। आपको एक और सवाल पूछ सकते हैं यहाँ पे, व्हाट इज लैंग्वेज, भाषा क्या है, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछ सकता है आपको, ठीक है। व्हाट इज लैंग्वेज, भाषा क्या है, ये सवाल भी पूछ सकता है। तो ये चार सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हो, प्रश्न हो गए जो आपको यूनिट 1 से आएंगे, और यूनिट 1 टोटल 3 मार्क्स की है, ठीक है। टोटल कितने मार्क्स की है, 3 मार्क्स की। तो चलिए बढ़ते हैं अगले यूनिट की तरफ। तो हमारी अगली इकाई जो है यूनिट 2 है, जिसका जो कि पूरे मार्क्स मिलते हैं इस पे 5, और यूनिट 2 का नाम ही है लिसनिंग एंड स्पीकिंग। जी हाँ, क्या नाम है इसका, लिसनिंग एंड स्पीकिंग, यानी सुनना और बोलना, इस तरह के टैलेंट के ऊपर, इस तरह के स्किल के ऊपर ये पूरे बेस्ड होगा यूनिट, ठीक है। तो यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करते हैं। चलिए पहले बता दूं कि यूनिट 2 जो है 5 मार्क्स की यूनिट है और इस यूनिट का नाम है लिसनिंग एंड स्पीकिंग। बात करते हैं इसके सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों की। What are the objectives of teaching English, जी हाँ, इंग्लिश भाषा सिखाने के मकसद क्या है। What are objectives of teaching English, भाई इंग्लिश भाषा सिखाने का क्या मकसद है, objectives of teaching English, teaching English, भाई अंग्रेजी भाषा सिखाने का क्या महत्व है, मतलब क्या मतलब है, क्यों सिखाना है, व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स, क्या क्या मकसद है अंग्रेजी भाषा सीखने के, क्या क्या होगा इस अंग्रेजी भाषा के सीखने से ना। तो ये पहला प्रश्न जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट पूछ सकता है। दूसरा आपको क्या पूछ सकता है, इंटेंसिव रीडिंग। जी हाँ, इंटेंसिव रीडिंग की जगह इंटेंसिव हम, अ, लिसनिंग भी बोल सकते हैं, इंटेंसिव लिसनिंग। अभी लिसनिंग और स्पीकिंग में से है तो इंटेंसिव लिसनिंग, और आपको पूछ सकता है क्या, एक्सटेंसिव लिसनिंग भी पूछ सकता है आपको। इंटेंसिव और एक्सटेंसिव ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इनके बीच आपको डिफरेंस भी पूछता है कई बार, है ना, इनके ऊपर डिफरेंस भी पूछ सकता है। लिसनिंग है तो भाई इसका, इसमें रीडिंग भी आ सकता है, स्पीकिंग भी आ सकता है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। और इनके बीच का डिफरेंस, भाई इंटेंसिव और एक्सटेंसिव के बीच का डिफरेंस बताइए, ये सवाल जो बहुत महत्वपूर्ण है, ये आपको पूछ सकता है इकाई 2 से, यानी यूनिट 2 से। यूनिट 2 से और तीसरे क्वेश्चन की बात करें जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो है व्हाट आर ओरल स्किल्स, है ना, ओरल स्किल्स क्या है, व्हाट आर ओरल स्किल्स, इस तरह के सवाल भी पूछ सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ओरल स्किल्स क्या होती हैं, ये सवाल भी आपको पूछ सकता है, इस पर ध्यान रखिएगा, ठीक। तो ये आपको बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है जो यहाँ से आ सकता है। और आपको क्या सवाल आ सकता है इस इकाई से कि what is role play, what is role play, role play क्या है, व्हाट इज रोल प्ले, जी हाँ, ड्रामा जो होता है, नाटक जो होता है वो क्या होता है, रोल प्ले क्या होता है, व्हाट इज रोल प्ले, आपको बताना है कि रोल प्ले क्या होता है। इस तरह का सवाल भी यहाँ से पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिए भाई, ये रोल प्ले को आप मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिए। यहाँ से ये सवाल पूछने के 99.9% चांस है कि हाँ पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है इस इकाई 2 से, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। और भी यहाँ से पूछ सकता है भाई कि, अ, लिसनिंग स्किल की क्या objective, what are the objectives of listening skill, या लिसनिंग स्किल क्या है, व्हाट इज़ लिसनिंग स्किल, सुनने की जो क्षमता है वो क्या है, है ना, सुनने का जो गुण है वो क्या है, लिसनिंग स्किल पूछ सकता है। लिसनिंग स्किल का भाई एम्स पूछेगा या आपको ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है कि क्यों सीखते हैं भाई, है ना, लिसनिंग क्यों होता है ये, तो ये आपको सवाल पूछ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बात होगी, अ, यूनिट 2 जो कि है लिसनिंग एंड स्पीकिंग से। अब आते हैं हम यूनिट 3 के ऊपर। जी हाँ, यूनिट 3 की बात करते हैं। तो भाई यूनिट 3 के बारे में आपको बता दूँ कि यूनिट 3 जो है वो टोटल कितने मार्क्स की है, 5 मार्क्स की, इस पर 5 नंबर मिलते हैं। और यूनिट 3 की बात करें तो यूनिट 3 का नाम है रीडिंग। जी हाँ, रीडिंग, पठन, पढ़ने के बारे में बात, बात होती है ना, पढ़ने की बात होती है यहाँ पर, यहाँ पर रीडिंग की बात होगी, यानी कि पढ़ने की बात होगी। तो रीडिंग से जुड़े हुए सारे सवाल आएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा इस इकाई से, ठीक है। बढ़ते हैं अगले, यहाँ पर देखते हैं कौन से प्रश्न जो यहाँ से पूछ सकते हैं रीडिंग से। तो आपको यहाँ पर पूछ सकता है कि वही सवाल सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ भी है भाई कि इंटेंसिव रीडिंग, एक्सटेंसिव रीडिंग क्या होता है, व्हाट इज इंटेंसिव, भाई इंटेंसिव रीडिंग क्या है, ये सवाल पूछ सकता है। और या फिर पूछ सकता है आपको एक्सटेंसिव रीडिंग, या इनके बीच का डिफरेंस भी पूछ सकता है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है, इंटेंसिव रीडिंग और एक्सटेंसिव रीडिंग, ये सवाल आपको पूछ सकते हैं, ध्यान रखिएगा। इसके बाद बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। अगला क्वेश्चन जो यहाँ से पूछ सकता है कि इंटेंसिव रीडिंग के एम क्या है। अब इनके एम भी पूछ सकता है, देखिएगा इंटेंसिव रीडिंग के एम्स, ऑब्जेक्टिव, ये सब पूछ सकता है, तो इन पर ध्यान रखेंगे आप, ठीक। और देखेंगे रीडिंग प्रोसेस क्या है, व्हाट इज रीडिंग प्रोसेस, ये भी सवाल पूछ सकता है। रीडिंग के प्रोसेस है क्या एक्चुअल में, ठीक है। तो ये सवाल भी आपको पूछ सकता है, इस पर आपको ध्यान रखना है कि रीडिंग की प्रोसेस क्या है, ठीक, ये सवाल पूछ सकता है। अगला एक और सवाल आपको यहाँ से इस चैप्टर से बहुत अच्छा पूछेगा कि, अ, reading is a multi dimensional skill, reading जो है इज ए मल्टी डायमेंशनल, जी हाँ मल्टी डायमेंशनल यानी बहुत सारी यहाँ चीज़ें होती हैं, बहुत चीज़ों का ध्यान लगता है। मल्टी डायमेंशनल स्किल, रीडिंग जो है मल्टी डायमेंशनल स्किल है, इसको एक्सप्लेन कीजिए, बताइए, एक्सप्लेन कीजिए, एक्सप्लेन हाउ, एक्सप्लेन वाई, है ना, ऐसा आपको पूछ सकता है सवाल, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर देख सकते हैं आप, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद एक और क्वेश्चन है यहाँ पर, what is skimming, what is skimming, भाई स्किमिंग क्या है, S K I double M I G. इन सभी सवालों के जवाब देखना है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट चेक कीजिए, आपको सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपको व्हाट इज स्किमिंग पूछ सकता है। और यहाँ से सवाल क्या पूछ सकता है, लाइब्रेरी मेथड क्या है, व्हाट इज लाइब्रेरी मेथड, ठीक है, what is library method, reading के टाइप्स पढ़ सकते हैं, ठीक है, व्हाट इज लाइब्रेरी मेथड, ये सवाल आपको पूछ सकता है, लाइब्रेरी मेथड क्या है। तो ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जो आपको पूछे जाएंगे। अब लाइब्रेरी मेथड का आपको क्या-क्या पूछेगा भाई, एम पूछ सकता है, एम क्या है, ऑब्जेक्टिव पूछ सकता है, ऑब्जेक्टिव क्या है ना, तो ये सारी चीज़ें पूछ सकता है। बेनिफिट जो है क्या होता है इस तरह की रीडिंग करने से भी आपको पूछ सकता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हैं देख लीजिए यहाँ पर यूनिट 3 से हैं। बढ़ते हैं यूनिट 4 की तरफ। तो वही मैं आपको बताऊँ, यूनिट 4 की बात करूँ तो यूनिट 4 जो है वो 5 मार्क्स का, टोटल 5 मार्क्स का। और यूनिट 4 का जो नाम है वो है राइटिंग। जी हाँ, क्या नाम है इसका, राइटिंग। या देखिए लेखन की बात होती है, यहाँ लेखन कौशल की बात होगी यहाँ पर, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ से आ सकता है वो देख लीजिए भाई, क्या सवाल आ सकता है यहाँ पर। यहाँ आपको पूछ सकता है, अ, राइटिंग स्किल के बारे में बतलाइए, व्हाट इज राइटिंग स्किल आपको सवाल पूछ सकता है। What are method of teaching writing, what are Method of teaching writing, यानी लेखन सिखाने के लिए, दूसरों को लिखना सिखाने के लिए कौन से तरीके अपनाए जाएंगे, what are method of teaching writing, ठीक है, ऐसा सवाल आपको पूछ सकता है, what are method of teaching writing, ये सवाल आपको पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत फेमस है, ध्यान रखिएगा कि टीचिंग राइटिंग, राइटिंग लिखना सिखाना है तो कौन सी प्रोसेस है ना, ये ध्यान रखेंगे। इसके बाद और आपको क्या सवाल पूछ सकता है कि what is aim of, what are aims of teaching English and what are aims, what are aims आपको ऐसा पूछ सकता है कि what are aims of teaching writing, है ना। तो एम्स क्या है भाई इसके, एम्स यानी कि भाई इसका मकसद क्या है ना, इसका मकसद क्या है, ये आपको ध्यान रखना है। What are aims of teaching writing, या आपको पूछ सकता है, अ, टीचिंग राइटिंग सिखाने का क्या मकसद हो सकता है, ऑब्जेक्टिव हो सकता है, पूछ सकता है, ठीक है। तो ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, what are aims of, uh, writing, writing के भाई राइटिंग अगर सिखाना है किसी को या राइटिंग है तो उसका एम क्या हो सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड यहाँ से जो पूछ सकता है बहुत इंपॉर्टेंट वो है कि what are qualities of good handwriting, what are qualities of good handwriting, what are qualities of अच्छी लेखन के, है ना, अच्छी राइटिंग के क्या qualities, what are qualities of good handwriting, ठीक है। गुड हैंड राइटिंग यानी अच्छी राइटिंग होने के क्या क्वालिटीज़ होती हैं, किसको हम अच्छी राइटिंग बोलेंगे। या आपको पूछ सकता है रीजंस, बैड हैंड राइटिंग के रीजन पूछ सकता है, याद रखिएगा, ये भी पूछ सकता है important, reasons of bad handwriting, यानी किसी के हैंड राइटिंग खराब है, reasons of bad handwriting, ठीक है। आप जैसे मेरी राइटिंग देख पा रहे हो तो इसके भाई कोई कारण है मेरी राइटिंग खराब है, ठीक है, आप समझ जाइए क्यों खराब है, जरा पता लगाइए, यही तो आपका होमवर्क होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से सवाल जो आपको पूछ सकते हैं, what are reasons of bad handwriting, what are reasons of, uh, how good writing can be achieved, ऐसा कुछ सवाल आपको पूछ सकता है। या इम्प्रूविंग अपना जो राइटिंग हैंड राइटिंग है उसको इंप्रूव करने का भी आपको पूछ सकता है सवाल, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। ऐसे सवाल आपको यहाँ से पूछ सकते हैं इस इकाई चार से। वहीं बढ़ते हैं इकाई पाँच की तरफ। अगर हम बात करें वहीं इकाई पाँच की, तो भाई इकाई पाँच की बात करें तो इकाई पाँच जो है कुल सात नंबर का है, टोटल सेवन नंबर का सबसे ज़्यादा, ध्यान रखिएगा कितने मार्क्स का ये, सेवन मार्क्स का है। और ये पूरा मेनली जो है ग्रामर है, पूरा जो इकाई है किस पर है, ग्रामर बेस्ड है भाई, ये पूरा का पूरा ग्रामर से। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चंस कैसे पूछ सकते हैं, तो यहाँ पे भाई क्वेश्चन पूछ सकता है आपको, नोटिस लिखने आएगा, आपको क्या लिखना आ सकता है, नोटिस। और आपको क्या लिखना आ सकता है यहाँ पर, अप्लीकेशन। अगर आपको नोटिस कैसे लिखते हैं, अप्लीकेशन कैसे लिखते हैं, अगर ये वीडियो आपको देखनी है तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर चेक कीजिए, आपको वहाँ d.el.ed का ग्रामर सेक्शन मिलेगा, उस ग्रामर सेक्शन को आप पढ़िए, ठीक है। नोटिस लिखने आ सकता है, अप्लीकेशन लिखने आ सकता है, और ये बहुत सारी चीज़ें आपको पूछी जाती हैं, voice, active voice, passive voice से पूछा जाता है। तो ये सब आपको पढ़ना है तो ये सब कुछ मेरे चैनल पर मिलेगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जी हाँ, ये आपको पूछ सकता है। आपको पूछेगा ग्रामर में सिनोनिम्स, सिनोनिम्स यानी कि भाई, अ, समानार्थी शब्द, जी हाँ, सेम सेम ये पर्यायवाची शब्द जिसे कहते हैं ना, समानार्थी, जी हाँ, समानार्थी शब्द को सिनोनिम्स कहा जाता है, तो ये आपको पूछ सकता है समानार्थी शब्द, ठीक है, ये पूछा जा सकता है। और आपको एंटोनिम्स भी पूछा जाता है, एंटोनिम्स, एंटोनिम्स यानी होता है भाई विपरीत अर्थक, अपोजिट, अपोजिट होता है, ठीक है। एंटोनिम मतलब क्या होता है, अपोजिट वर्ड, हमेशा अपोजिट वर्ड की इस्तेमाल करना होता है इसमें, ठीक है। और आपको क्या पूछ सकता है भाई, होमोफोन्स क्या है, what are homophones, What are homophones, homophones क्या होते हैं, ये सवाल आपको पूछ सकता है, इस पर ध्यान रखेंगे आप, होमोफोन्स के ऊपर ध्यान रखेंगे बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है सबसे महत्वपूर्ण है। इनमें आपको और कुछ ग्रामर के टॉपिक्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर वॉइस पूछेगा, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, आपको यहाँ पर स्पीच पूछेगा, डायरेक्ट स्पीच, इनडायरेक्ट स्पीच, इस तरह के सवाल आपको पूछेगा, जी हाँ याद रखिएगा। और वोकेब्यूलरी क्या होती है, वोकेब्यूलरी वो क्या होती है इसकी भी देखिएगा, ठीक है। और ये अपने हाथ ही में रखिएगा, किसी और के हाथ लगने मत दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि भाई वोकेबुलरी का मतलब क्या होता है, वो ग्रामर का नॉलेज जो आप सीखते हैं, जो आप लिखते हैं अच्छा बनाने के लिए, ठीक। तो ये सारे सवाल जो आपको पूछ सकते हैं। तो ये हो गया unit 1, unit 4, unit 3, unit 2 और यूनिट 1 के सवाल। तो स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक कर दीजिए, और मैं फिर से एक बार जल्दी पॉज करूंगा तो वीडियो आप, मैं सीधे मूव कर रहा हूँ तो आप वीडियो को रोक कर, अ, लिख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देख लीजिए मैं चारों पांचों क्वेश्चन यहाँ पर रख रहा हूँ, ठीक, सारे यूनिट के ऐसे क्वेश्चंस रख रहा हूँ, तो आप इन्हें देख सकते हैं। इस तरह से वीडियो रोक के आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो रोक के लिख भी सकते हैं अगर आपको समय नहीं मिला है तो, ठीक है। तो ये देख लीजिए, क्लियर है। तो ये पांच वीडियो हो गए। चलिए स्टूडेंट्स, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने क्लासमेट फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर रख दीजिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते हैं आप हमारा चैनल study class.